सर पर कपड़ा बांधकर बिस्तरी करने से मर्द देर से फारिग होता है। खाली पेट औरत से जमा करने से मर्द की टाइमिंग दोगुना बढ़ जाती है। खाना खाकर औरत से जमा करने से बंदा जल्दी फारिग हो जाता है। बदन पर सरसों का तेल लगाकर जमा करने से बदन में सख्ती और मनी देर से निकलती है। सर पर नारियल का तेल लगाकर हमबस्तरी करने से दिमाग की नस मनी नहीं निकलने देती। चीनी खाकर जमा करने से पेट अंदर चला जाता है, नस बाहर निकल आता है। नस पर ठंडा पानी डालकर जमा करने से टाइमिंग दो घंटे तक बढ़ जाती है। चावल खाकर औरत के पास जाने से नफ्स की मनी का प्रेशर बढ़ जाता है। गर्म दूध में बड़ी इलायची डालकर मुठ मारने से नफ्स की मोटाई में इजाफा होता है। उबले हुए चने खाकर मुठ मारने से अज़ो नफ्स की मोटाई में इजाफा होता है। नस पर सोडे वाला पानी डालने से नस गुब्बारे की तरह फूल कर मोटा हो जाता है। पटेल की कलेजी खाने से नस में सख्ती स्टील की लोहे जैसी आ जाती है। बांस के पानी में नफ्स को भिगो दिया करो, नफ्स की लंबाई बांस जैसी होती जाएगी। चूहे का पेशाब नफ्स पर डालने से नफ्स की टाइमिंग 40 मिनट तक बढ़ जाती है। कलौंजी खाकर जमा करने से हबशी जैसी नफ्स में सख्ती और ताकत आ जाती है। गले सड़े फल खाने से मर्दाना ताकत में घोड़े जैसी ताकत आती है। हामला औरत माल्टे ज़्यादा खाए तो बच्चा उसका ज़हीन और शातिर पैदा होता है। हामला औरत अनार ज़्यादा खाए तो उसका बच्चा दूध जैसा सफ़ेद पैदा होगा। हामला औरत पैदल ज़्यादा चले तो पैदाइश के वक्त दर्द कम होगा। हामला औरत को चाहिए झाड़ू ज़्यादा लगाए, पैदाइश के वक्त ज़्यादा जोर नहीं लगाना पड़ेगा। पेशाब करने के बाद नींबू चाट लेने से मनी में कमी नहीं आती। मुठ मारने से जिसका नफ्स टेढ़ा हो गया हो वो शैम्पू के साथ मुठ मारे, नफ्स सीधा हो जाएगा। भैंस के गोश्त का शोरबा निहार मुंह पिया करो, कुव्वत बाह में सौ साल तक कमी नहीं आएगी। पाँव की तिलियों पर जैतून का तेल लगाने से औरत का लुत्फ दोबाला हो जाता है। नाफ में सरसों का तेल लगाकर हमबिस्तरी करने से पेट अंदर चला जाता है। खड़े होकर जमा करने से पेट की चर्बी पिघलना शुरू हो जाती है। नफ्स का रंग काला पड़ने लगा है तो नफ्स पर बकरी के दूध की मलाई लगाओ, सफेद हो जाएगा। तीन दिन में लंबाई सांप जैसी और Haathi K Soond जैसा मोटा चाहिए तो नस पर कच्चे केले का छिलका चढ़ाकर सो जाया करो।